हेलो दोस्तों, welcome to Great Scholars Academy. मैं हूं Sunny Jain, welcome करता हूं चैप्टर नंबर वन Macroeconomics में, जिसका नाम है इंट्रोडक्शन। कहीं ना कहीं हम यहाँ पर इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं कि Macroeconomics के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी चाहिए, वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो Macroeconomics के अंडर आती हैं और वो कौन-कौन से चैप्टर्स हैं, और चैप्टर्स की डिटेल हल्की फुल्की हम इसके अंदर पढ़ने वाले हैं कि Macroeconomics में क्या-क्या चीज़ें आएंगी, क्या-क्या चीज़ें स्टडी होंगी। ओके, तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं Macroeconomics की डेफिनेशन से। अगर हम Macroeconomics की डेफिनेशन की बात करें तो Macroeconomics हमारे ग्रीक वर्ड मैक्रोस से लिया गया है, जिसका मतलब है लार्ज। तो कहीं ना कहीं मैक्रोस जो है वो ग्रीक वर्ड की ओरिजिन है और कहीं ना कहीं इसका मतलब होता है लार्ज। तो जब भी मैं लार्ज लेवल पर स्टडी करता हूँ, बड़े लेवल पर स्टडी करता हूँ, तब वो हम यूज करते हैं वर्ड मैक्रो। तो लिखता है macroeconomics is defined as that branch of economics which studies economic issues और economic problem at the level of economy as a whole. तो Macroeconomics क्या हुआ? लार्ज Economics, यानी कि जब मैं प्रॉब्लम्स को लार्ज लेवल पर स्टडी करता हूं, बड़े लेवल पर स्टडी करता हूं, जब मैं पूरी economy एज ए होल को स्टडी करने की कोशिश करता हूं, तब वो आपका बन जाता है Macroeconomics. सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है इसमें economy एज ए होल। कहीं ना कहीं जब मैं पूरी अर्थव्यवस्था को एक साथ स्टडी करने की कोशिश करता हूं तब वो आपका बन जाता है Macroeconomics. अर्थव्यवस्था के किसी एक हिस्से को स्टडी करने की कोशिश करता हूं तब वो आपका बन जाता है माइक्रो Economics. डन मेरी बात। इसके बाद आपके पास फिर से एक डेफिनेशन और दे रखी है, macroeconomics is concerned with the economy as a whole और large segment of it. In macroeconomics, attention is focused on such problems and level of unemployment, rate of inflation, national total output, the matters of economic wide significance. देश में बेरोजगारी कितनी है, आपके देश में टोटल सामान कितना बना, आपके देश की टोटल इनकम कितनी है, आपके देश में टोटल इन्फ्लेशन कितना है, ये सारी समस्याएं देश के लेवल पर है और देश के लेवल पर है तो ये कहीं ना कहीं Macroeconomics है। How macroeconomics is differ from micro. कहीं ना कहीं देखो, सबसे पहले मैक्रो जो है वो लार्ज लेवल पर आपको चीजें स्टडी करने को सिखा रहा है और जो माइक्रो है कहीं ना कहीं वो स्मॉल लेवल पर स्टडी करने की बातें कर रहा है। पहली बात तो क्लियर हो चुकी है। अब इसके बाद इसमें कई सारी इंपॉर्टेंट चीजें ऐड ऑन होने वाली है कि इसमें economic एजेंट्स कौन से होते हैं, इसमें वेरिएबल कौन से होते हैं, तो ये सारी चीजें भी हम यहाँ पर स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले बेसिस ऑफ स्टडी की बात करें तो micro economic study the problem of scarcity of choice at the level of individual, household, firm और इंडस्ट्री।
एक फर्म के पास क्या समस्याएं हैं, एक कंज्यूमर के पास क्या समस्याएं हैं, एक सोसाइटी की क्या समस्याएं हैं, एक इंडस्ट्री की क्या समस्याएं हैं, ये सारी चीज़ें आप माइक्रो में पढ़ते हो। बेसिकली आप यहाँ पर स्मॉल लेवल पर स्टडी करते हो, हर छोटी से छोटी एक बंदे की समस्या को दूर करने की कोशिश करते हो। लेकिन Macroeconomics पूरे देश की समस्या है। तो देखो क्या लिखता है, macroeconomics study the problem of scarcity and choice at the level of economy as a whole. पूरे देश की क्या-क्या समस्याएं हैं, पूरे देश के प्रोड्यूसर्स की क्या समस्याएं हैं, पूरे देश के कंज्यूमर्स की क्या समस्याएं हैं, पूरे देश पूरी सोसाइटी की क्या समस्याएं हैं, ये सारी चीजें जब हम स्टडी करते हैं तब वो आपका बन जाता है Macroeconomics. ओके, तो देखो क्या लिखता है example, microeconomic study how consumer exercise his choice of goods and services that maximize his satisfaction with given income. एक कंज्यूमर को अपने पैसे किस तरीके से खर्च करने चाहिए, एक कंज्यूमर अपने पैसे को किस तरीके से खर्च करेगा ताकि उसकी सेटिस्फैक्शन मैक्सिमम हो सके। Macroeconomics नेशनल रिसोर्सेज की बात करेगा, देश के पैसे को किस तरीके से खर्च किया जाए so that welfare of all the resident should be maximise. देश में जितने भी लोग रहते हैं उन सब की सेटिस्फैक्शन को मैक्सिमाइज किया जा सके, उन सब के वेलफेयर को मैक्सिमाइज किया जा सके। economic वेरिएबल, दूसरा डिफरेंस बेसिस आ जाता है economic वेरिएबल। economic वेरिएबल मतलब वो कौन-कौन सी वेरिएबल्स है जिसे हम माइक्रो में स्टडी करते हैं और मैक्रो में स्टडी करते हैं। देखो Macroeconomic वेरिएबल्स होते हैं आपके एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट supply, और कहीं ना कहीं माइक्रो Economics वेरिएबल होते हैं आपकी एक कंज्यूमर की डिमांड और एक प्रोड्यूसर की supply. अल्टीमेट मतलब क्या, जब मैं एक कंज्यूमर, वन कंज्यूमर ने क्या चीज डिमांड करी, जब मैं ये स्टडी करता हूं तब वो आपका बन जाता है माइक्रो Economics. और जब मैं कहता हूं देश के ऑल कंज्यूमर्स, वन हटाकर ऑल कंज्यूमर्स इन इंडिया की बातें करता हूं, तब वो बन जाता है आपका मैक्रो। तो ऑल कंज्यूमर्स की ऑल डिमांड यानी कि टोटल डिमांड, टोटल डिमांड को हम वर्ड यूज करते हैं एग्रीगेट, तो एग्रीगेट का नाम है टोटल। तो कहीं ना कहीं जब आपकी एक कंज्यूमर की, सिंगल कंज्यूमर की डिमांड, सिंगल प्रोड्यूसर की supply को देखते हो, तब वो आपका बन जाता है <clears throat> माइक्रो। और जब एग्रीगेट डिमांड यानी total demand of all the consumer in the market, total supply, aggregate supply को आप देखते हो, that means all the supply by the producer in the market, ये आप देखते हो, तब वो आपका बन जाता है Macroeconomics. क्लियर मेरी बात? economic एजेंट, एजेंट कौन हुआ? एजेंट वो बंदे, जो इस economy में पार्ट लेते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पर economic एजेंट्स का मतलब बंदे कौन होंगे? माइक्रो Economics में बंदे कौन? कंज्यूमर और प्रोड्यूसर। अभी अभी तो पढ़ा, economic agent refers to the individual और institution who take economic decision. तो individual economic agent includes, individual का मतलब माइक्रो economic एजेंट्स कौन से होंगे? कंज्यूमर और प्रोड्यूसर। छोटे लेवल पर, सिंगल लेवल पर कंज्यूमर और प्रोड्यूसर। भाई एक छोटी सी फैक्ट्री से मैंने कुछ सामान मांगा, छोटी से छोटी फैक्ट्री वाला सप्लायर मुझे बनाकर दे देगा। तो कंज्यूमर और प्रोड्यूसर छोटे माइक्रो लेवल पर यही होंगे। लेकिन पूरे इंडिया की लेवल पर, पूरे देश की समस्या को कौन दूर करेंगे? क्या प्रोड्यूसर और कंज्यूमर दूर करेंगे? नहीं, गवर्नमेंट, rbi, सेबी, ये सब। तो लिखता है they focus on maximisation of personal gain. Consumer और प्रोड्यूसर तो सिर्फ पर्सनल गेन के लिए काम करेंगे। Institutional economic units like include state और statutory bodies, RBI, SEBI, TRAI, they focus on maximisation of social welfare. At micro level economic decisions are taken by individual economic agent, लेकिन at macro level institutional agent play significant role. Clear मेरी बात? तो कहीं ना कहीं मैक्रो लेवल पर आपके ये इंस्टीट्यूशन rbi, गवर्नमेंट, सेबी, ट्राई, ये सब आ जाएंगे, और स्मॉल लेवल के ऊपर आपके पास कौन आ जाएगा? प्रोड्यूसर और consumer. Degree of aggregation, aggregation का मतलब मैंने अभी अभी आपको ऊपर भी बताया था, एग्रीगेट डिमांड का मतलब टोटल। तो कहीं ना कहीं डिग्री ऑफ टोटल, अब वो ये पूछ रहे हैं कि आपके यहाँ पर माइक्रो Economics में, अ, एग्रीगेशन ज़्यादा होती है, टोटलिटी ज़्यादा होती है या मैक्रो में? भाई दोनों के अंदर टोटलिटी होती है, लेकिन माइक्रो में छोटी। अभी मैंने दो तीन कंज्यूमर का टोटल कर दिया तो वो माइक्रो, लेकिन ऑल कंज्यूमर का टोटल कर दिया मैक्रो, दोनों के अंदर हो सकता है। तो यहां पर लिखता है in micro economics there is limited degree of aggregation, होती है लेकिन कम, लेकिन मैक्रो में तो <clears throat> बहुत ज्यादा होती है। Okay, different set of assumptions. जब भी माइक्रो Economics को स्टडी करूंगा तो मैं मैक्रो को कांस्टेंट मानता हूं, मैक्रो वेरिएबल्स को कांस्टेंट मानता हूं, और जब भी मैं किसको स्टडी करूंगा मैक्रो को, तो माइक्रो वेरिएबल्स को कांस्टेंट मानता हूं। इसका मतलब क्या है? सपोज करो जैसे मैं रोहतक हरियाणा में रहता हूं, अगर मैं सिर्फ रोहतक की बात कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि भाई रोहतक में पानी नहीं आया, तो ये मेरे रोहतक की समस्या है, ये पूरे इंडिया की समस्या नहीं है। तो जब मैं माइक्रो लेवल पर स्टडी कर रहा हूं तो मैं मैक्रो लेवल को, पूरे देश को कांस्टेंट मान लेता हूं। ओके, मेरी बात, देश में क्या चल रहा है मैं उस चीज को फोकस नहीं करता। इसी का रिवर्स क्या है, अगर मैं देश की समस्या की बात कर रहा हूं, से इंडिया चाइना का वॉर आ रहा था, मैं उसकी बात कर रहा हूं, तो जब मैं इंडिया चाइना के वॉर की बात कर रहा हूं, मैं देश की बात कर रहा हूं, तो मेरे रोहतक में पानी आया या नहीं आया मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सिंपल लॉजिक क्या है कि कहीं ना कहीं जब मैं मैक्रो को स्टडी कर रहा होता हूं तो माइक्रो को कांस्टेंट मानता हूं, और जब मैं माइक्रो को स्टडी कर रहा होता हूं तो मैं किसको कांस्टेंट मान लेता हूं, मैक्रो को। डन। इसके बाद आपके पास आ जाता है central इशू, मेन समस्या कौन सी है इन Economics में, तो एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज मेन समस्या है माइक्रो में। एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज का मतलब क्या बनाऊं, कैसे बनाऊं, ये सारी समस्याएं आपको माइक्रो में देखने को मिल जाती है। Determination of overall level of output, employment, देश में कितना सामान बनना चाहिए, लोगों को कितनी नौकरियां मिलनी चाहिए, ये सब कौन सी समस्याएं हैं, ये समस्या कहीं ना कहीं आपकी मैक्रो लेवल पर है। तो लिखता है एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज की जो समस्या है वो कहीं ना कहीं माइक्रो Economics की है, और जो determination of overall level of output and employment है वो कहीं ना कहीं Macroeconomics की समस्या है। Okay, method of study, micro economics को हम पार्शियल इक्विलिब्रियम कहते हैं और Macroeconomics को जर्नल। Macroeconomics का मतलब है पूरे देश की स्टडी कर दी, तो पूरे देश में क्या चल रहा है, दैट इज जर्नल इक्विलिब्रियम। देखो जर्नल इक्विलिब्रियम एनालिसिस मैक्रो। लेकिन कहीं ना कहीं जब हम माइक्रो की बात कर रहे हैं तो पूरे देश में से एक छोटा सा हिस्सा निकालते हैं और उसके ऊपर स्टडी करते हैं, इसका मतलब वो मुझे क्या दे रहा है, पार्शियल इक्विलिब्रियम। पार्शियल इक्विलिब्रियम का मतलब समझ में आया, जब मुझे कहीं ना कहीं पूरी स्टडी करने की जगह मैं किसी एक हिस्से, किसी एक सेगमेंट पर स्टडी करता हूं, तब वो आपका बन जाता है पार्शियल इक्विलिब्रियम। डन मेरी बात। तो कहीं ना कहीं हम इसको ऐसे स्टडी करते हैं। Partial equilibrium refers to the equilibrium in one market on the assumption that there is no change in other market. तो पार्शियल इक्विलिब्रियम का मतलब मैं एक मार्केट में स्टडी कर रहा हूं, बाकी मार्केट्स में क्या चल रहा है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और ऐसे ही जर्नल इक्विलिब्रियम का मतलब जब मैं ऑल मार्केट्स को स्टडी कर रहा हूं, किसी भी मार्केट को लेफ्ट आउट नहीं कर रहा, दैट इज आपका जर्नल इक्विलिब्रियम एनालिसिस। क्लियर मेरी बात? ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और कंसेप्चुअली भी। माइक्रो मैक्रो पैराडॉक्स, सीधी बात, जो चीज माइक्रो लेवल पर ठीक है जरूरी नहीं है कि वो चीज मैक्रो लेवल पर भी ठीक हो। What is logically at micro may not be logically at Macro level. Clear? If individual save more, अगर एक बंदा पैसे ज़्यादा बचा बचा कर रख रहा है तो घर वाले उसकी तारीफ करेंगे, अरे मेरा बेटा बहुत बढ़िया है, आज तो समाज सब से पैसे संभालना सीख गया, पैसे बचाना सीख गया, इस तरह की बातें मेरे बारे में करेंगे। तो माइक्रो लेवल पर सेविंग बहुत बढ़िया है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है सेविंग। क्या लिखेगा? माइक्रो और मैक्रो। माइक्रो में क्या लिख रहा है कि सेविंग जो है माइक्रो लेवल पर वरदान है, हर बंदा सेव करे, यही उसके घर वाले उसे सिखाते हैं। लेकिन अगर मैक्रो लेवल की बात करूँ तो मैक्रो लेवल पर क्या होगा? अगर सारे लोग सेविंग करना शुरू कर देंगे तो मार्केट में पैसा कम हो जाएगा, लोग खर्चा कम करेंगे, डिमांड कम हो जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी तो प्रोडक्शन कम, प्रोडक्शन कम तो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी, कहीं ना कहीं देश डूबना शुरू हो जाएगा। If all the people in the economy save more, अगर सेव करेंगे ज़्यादा तो खर्चा करेंगे कम, डिमांड कम हो जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी तो इन्वेस्टमेंट कम, प्रोड्यूसर बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करना नहीं चाहेगा, प्रोडक्शन कम हो जाएगी और एम्प्लॉयमेंट लेवल गिरना शुरू हो जाएगा। The economy will driven towards poverty rather than prosperity, और आपकी economy जो है वो गरीबी के घेरे में जाना शुरू कर देगी, राकी तरक्की करना शुरू करेगी। Clear? Is saving a virtue और अ वाइस? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ जाता है। तो सेविंग माइक्रो लेवल पर तो वर्चू है, लेकिन बड़े लेवल पर कहीं ना कहीं वाइस है। तो लिखता है for a individual view point saving is a virtue. He can deposit the saving in the bank, can earn regular income. From a viewpoint of economy, saving may prove to be a vice. लेकिन पूरे देश की बात करें तो सेविंग जो है वो वाइस है, अभिशाप जैसा है, कहीं ना कहीं वो आपकी economy को डुबो देगा। तो कहीं ना कहीं हर economy चाहती है कि लोग खर्चा ज़्यादा करें और सेविंग कम करें। डन। इसके बाद आपके पास आ जाता है scope and significance of macroeconomics. Scope की बात करें तो सबसे पहले हम क्या-क्या चीजें इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले एस्टिमेशन ऑफ नेशनल इनकम और रिलेटेड एग्रीगेट्स। तो सबसे पहले लिखता है micro, sorry macro economic starts with the concept of national income. देश में कितनी इनकम है, देश के लोगों ने कितने पैसे कमाए, देश के लोगों की एस्टिमेशन क्या है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर स्टडी करते हैं। ओके, तो देश के बाद प्रोडक्शन कितनी है, तो कहीं ना कहीं Macroeconomics आपको जानकारी देती है कि आपकी, अ, नेशनल इनकम, देश के लोगों की इनकम कितनी है, देश की जीडीपी कितनी है और कहीं ना कहीं आपके लोग कितना पैसा कमा रहे हैं। पैसा ज़्यादा कमाएँगे तो डिमांड ज़्यादा होगी, पैसा कम कमाएँगे तो डिमांड कम होगी।
थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट कहीं ना कहीं आपको ये बताता है कि देश में रोजगार कितनी है, बेरोजगारी कितनी है। रोजगार ज़्यादा होगी तो देश तरक्की करेगा, रोजगार कम होगी तो देश तरक्की नहीं करेगा। Macroeconomic studies the theory of employment in the economy. Keynes theory explain the noticeable significance in this context. It explain the causes. कहीं ना कहीं कीन्स थ्योरी ने अनएम्प्लॉयमेंट के कारण, रोजगार के कारण, हर चीज़ों को स्टडी किया है। Theory of money, money supply कितनी है। money supply का मतलब देश में कितना पैसा सर्कुलेट कर रहा है, कितना पैसा घूम रहा है। 2000 के कितने नोट हैं, 500 के कितने नोट हैं, 100 के कितने नोट हैं, ये सब चीज़ें। तो creation of money by the commercial bank is an important component of macroeconomics and like link to the role of central bank regulating the supply of money. तो कहीं ना कहीं जो आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो कैसे आपके नोटों को छापता है और कैसे आपके commercial बैंक जैसे एसबीआई हो गया, पीएनबी होगा, वो कैसे आपके पैसों को सर्कुलेट करते हैं, ये सारी बातें आप थ्योरी ऑफ money में पढ़ोगे। तो ये सारे के सारे चैप्टर्स आपको डिफाइन कर रहे हैं। Theory of general price, inflationary और डिफ्लेशनरी गैप, जो आपकी मार्केट में है वो महंगाई है या मंदी है, चीज़ों की कीमतें बढ़ रही है तो महंगाई है, चीज़ों की कीमतें गिर रही है, गिरती कीमत पे भी कोई लेने वाला नहीं है तो कहीं ना कहीं वो डिफ्लेशन है, वो मंदी है। This is the another yet significant component of macroeconomics. It reveals the trend path of general price level leading to inflationary और डिफ्लेशनरी गैप्स। तो कहीं ना कहीं प्राइसेस बढ़ेंगे तो आपका इन्फ्लेशनरी गैप आएगा, यानी कि कहीं ना कहीं महंगाई का दौर आएगा, और कहीं ना कहीं आपके जो आपके प्राइसेस गिरेंगे तो डिफ्लेशनरी गैप, मंदी का दौर आएगा। रोल ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कैसे काम करती है, गवर्नमेंट लोगों की भलाई कैसे करती है, गवर्नमेंट कब टैक्सेस लगाती है, कब गवर्नमेंट खर्चा करती है, कब गवर्नमेंट सब्सिडीज देती है, ये सारी चीज़ें भी आपको इस Macroeconomics के स्टडी के दौरान पता लगेंगी। ये सारे आपके चैप्टर्स हैं, कहीं ना कहीं ये हम सारे के सारे डिटेल में स्टडी करेंगे। एक्सचेंज रेट का मतलब फॉरेन एक्सचेंज रेट, एक डॉलर को खरीदने के लिए आपको कितने रुपए सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं, तो से मैं कहता हूँ एक डॉलर सत्तर रुपए में खरीदा जाता है, that is foreign exchange rate. और बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब है आपने बाहर से कितना सामान मंगाया और कितना एक्सपोर्ट किया। तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, भाई मैंने कहा सौ करोड़ का सामान बाहर से मंगा लिया, अस्सी करोड़ का सामान, सॉरी सौ करोड़ का सामान बाहर एक्सपोर्ट कर दिया, अस्सी करोड़ का सामान इंपोर्ट कर लिया, तो इसके बीच का जो डिफरेंस है, यानी कि मैंने कहीं ना कहीं दूसरे देशों से बीस करोड़ रुपए लेने हैं, that is balance of payment. तो ये सब चीजें हम इसके अंदर स्टडी करेंगे। देखिए इसके बाद आ जाता है सिग्निफिकेंस। सिग्निफिकेंस का कहीं ना कहीं मतलब होता है इंपॉर्टेंस। इंपॉर्टेंस बोले तो कि जब भी मैं Macroeconomics की बात करता हूं या Macroeconomics को स्टडी करता हूं तो ये मुझे क्या-क्या फ़ायदा पहुंचाती है? सबसे पहला फ़ायदा इसका है डिस्क्रिप्शन ऑफ economy. ये आपकी economy को डिफाइन करती है, ये आपकी अर्थव्यवस्था को डिफाइन करती है, कैसे आपकी एक अर्थव्यवस्था वर्कआउट करती है, कैसे आपके वहाँ के लोग जो है वो पैसा कमाते हैं, ये सारी चीज़ें आपको डिफाइन करती है। तो देश की नेशनल इनकम कैसी है, ठीक है। उसके बाद कहीं ना कहीं आपके कोई ये बताता है कि देश के अंदर <clears throat> अनएम्प्लॉयमेंट कितनी ही ज़्यादा है या कितनी कम है, और कहीं ना कहीं गवर्नमेंट बजट, गवर्नमेंट किन किन चीज़ों पर पैसे खर्च करती है, गवर्नमेंट के पास कहाँ कहाँ से पैसा आता है, ये सारी चीज़ें भी आपको बताती है। तो macroeconomics offer deep description of the economy, estimation of national income, देश में कितनी नेशनल इनकम कमाई जा रही है, ज़्यादा या कम, और कौन सी कौन सी economic एक्टिविटी की जाती है इस नेशनल इनकम को कमाने के लिए। Study of unemployment reveals the magnitude and the problem it the way it can be handled. तो कहीं ना कहीं आपको ये बताया जाएगा कि अनएम्प्लॉयमेंट कितनी है, बेरोजगारी कितनी है, कौन-कौन से कदम सरकार उठा रही है, हम कितनी प्रॉब्लम्स दूर कर पा रहे हैं और कितनी प्रॉब्लम दूर नहीं कर पा रहे हैं बेरोजगारी की, ये सारी आपको पता लग जाएगी। Government budget reveals the way economy is regulated by the government. <clears throat> Government किन चीज़ों पर पैसे ज़्यादा खर्च कर रही है, इससे भी आपको पता लग जाएगा कि गवर्नमेंट का काम करने का तरीका क्या है। अगर वो पब्लिक सेक्टर खोलती जा रही है, सरकारी कंपनियां खोलती जा रही है हर काम के लिए, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपका जो देश है वो सोशली प्लान्ड economy है, Centrally Planned Economy है, कहीं ना कहीं सारा का सारा काम पब्लिक सेक्टर के जिम्मे है। लेकिन अगर कहीं ना कहीं आपने, अ, सारे के सारे काम को हैंड ओवर कर दिया प्राइवेट लोगों को, <clears throat> तो कहीं ना कहीं आपके पास ये जो चीज़ है ये कैपिटलिस्ट economy की तरफ इशारा करती है। Road map of growth and development, macroeconomics कहीं ना कहीं आपको बताती है कि आपकी तरक्की का रास्ता क्या है, आप किस रास्ते पर चल के अपनी जीडीपी को बढ़ा सकते हो, अपनी नेशनल इनकम को बढ़ा सकते हो, अपनी एम्प्लॉयमेंट को बढ़ा सकते हो। तो कहीं ना कहीं ये आपको एक रास्ता दिखाता है जिस मदद से हम कहीं ना कहीं अपनी चीज़ों को डेवलप कर सकते हैं। economic स्टेबिलिटी, हमेशा Macroeconomics की कोशिश रहती है कि economy हमेशा स्टेबल रहे, ना तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन हो और ना ही उसके अंदर बहुत ज़्यादा डिफ्लेशन हो, ना तो प्राइजेस बहुत ज़्यादा हो ना तो प्राइजेस बहुत कम हो, प्राइजेस हमेशा स्टेबल रहे, नॉर्मल रहे। क्लियर मेरी बात? इसके बाद आपके पास आ जाता है बैलेंस ऑफ पेमेंट। देखो बच्चों, बैलेंस ऑफ पेमेंट सिंपल है। बैलेंस ऑफ पेमेंट, पेमेंट मतलब लेन देन। कहीं ना कहीं मैंने किया तो किसी से पेमेंट देनी है या तो किसी से पेमेंट लेनी है, तो हम एक्सपोर्ट करते हैं, तो दूसरे देश हमें पेमेंट देते हैं और जैसे ही हम इंपोर्ट करते हैं तो हमें दूसरे देशों की पेमेंट देनी पड़ती है। तो इसका बेसिक मतलब क्या है? इसका बेसिक मतलब सिंपल है बच्चों कि कहीं ना कहीं पैसे आ कितने रहे हैं और जा कितने रहे हैं, उसके बीच का नेट बैलेंस। अगर हम एक्सपोर्ट्स ज़्यादा करेंगे, इंपोर्ट्स कम करेंगे, तो हमारा हमेशा बैलेंस बीओपी पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि दूसरे देशों से पैसा लेना ज़्यादा रहेगा और पैसा देना कम रहेगा। BOP status of a country reveals the performance of economy in relation to rest of the world. Balance of trade जैसे कि एक्सपोर्ट और import show our capacity to export and compulsion to import. कहीं ना कहीं ये आपको दिखाता है कि आप कितना ज्यादा एक्सपोर्ट कर सकते हो, आपका कितना पोटेंशियल है और वो कौन-कौन सी चीजें हैं जो मजबूरी में आपको इंपोर्ट करनी पड़ती है। जैसे सपोज अपने पास तेल जो है, पेट्रोल जो है वो कम है, क्रूड ऑयल मंगाना पड़ता है अरब देशों से, तो कहीं ना कहीं ये कंपल्शन है कि ये चीज मुझे इंपोर्ट करनी ही करनी पड़ेगी क्योंकि ये अपने पास नहीं। प्रॉब्लम ऑफ पॉवर्टी यानी कि गरीबी कितनी बड़ी समस्या है, गरीबी आपने कितने हद तक दूर करी, कितने परसेंट गरीब आपके अभी भी गरीबी रेखा से नीचे हैं, ये सारी जानकारी आपको Macroeconomics देता है। और कहीं ना कहीं एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, तरक्की करेंगे, नई नई इंडस्ट्री खोलेंगे तो पॉल्यूशन होगा, तो कहीं ना कहीं हम यहाँ पर सस्टेनेबल ग्रोथ की बात करते हैं, सस्टेनेबल development की बात करते हैं। भाई आने वाली जनरेशन के लिए भी तो कुछ छोड़ो, कहीं ना कहीं पॉल्यूशन जो है उसे कम करने की कोशिश भी करता है। तो macro economics offer insight to the problem of poverty and environmental pollution. It is by using macro model that these problem are addressed. और कहीं ना कहीं मैं मैक्रो प्रॉब्लम्स को यूज करके इस प्रॉब्लम को एड्रेस करके और सारी के सारी चीजों को सॉर्ट आउट कर सकता हूं। पॉलिसी फॉर्मुलेशन, पॉलिसी फॉर्मुलेशन का मतलब क्या हुआ कि कहीं ना कहीं जो आप पॉलिसीज बनाते हो आने वाले टाइम में कैसे करना है। भाई गवर्नमेंट को पता लग गया जी इन्फ्लेशन है, महँगाई है, तो आने वाले टाइम में गवर्नमेंट को कैसे रिएक्ट करना चाहिए। आपको पता लग गया जी डिफ्लेशन है, आर्थिक मंदी है, किस तरीके से काम करना चाहिए, उसके हिसाब से जब हम पॉलिसीज बनाएँगे that is called policy formulation. अरे जब आपको economy की जानकारी नहीं होगी तो आप पॉलिसीज कैसे बनाओगे। तो बेसिकली Macroeconomics सबसे पहले आपको economy की जानकारी देता है, उसमें चल क्या रहा है उसकी जानकारी देता है, और सबसे आखिरी में आपको कहीं ना कहीं वो आपको ये भी बताता है कि कौन से स्टेप्स आपको लेने चाहिए जब इन्फ्लेशन हो और जब डिफ्लेशन हो। क्लियर मेरी बात? तो emerging challenging of the economy become evident only through macro economics data. जितनी भी आपकी मेन समस्याएँ हैं वो आपको तभी पता लगेंगी जब आप कहीं ना कहीं Macroeconomics डाटा को स्टडी करोगे। यहीं से हमारा फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट होता है, chapter 12 का, और उसके बाद हम पढ़ेंगे chapter 2। Thank you for the support दोस्तों।